चलिए स्टूडेंट्स, अब सेट तो हमारा कंप्लीट होता है ये। अब बढ़ते हैं हम इसके लास्ट पैसेज की तरफ। कल हमने इसका एक ब्लैंक वाला पैसेज, एक cloze test कर लिया था, आज दूसरा करते हैं और सेट को फिनिश करते हैं। डन। जो बच्चे यूट्यूब पर देख रहे हैं उनके लिए मैं एक बार कंप्लीट पैसेज विजिबल करता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना है ना। और ये रहा आपका कंप्लीट पैसेज, और इसके बाद हैं इसके ऑप्शंस। ये रहे कुछ options, and after this we have these options. So यहाँ पर आपका ये जो है पैसेज कंप्लीट होता है, इसी के साथ सेट कंप्लीट होगा। तो अटेम्प्ट कर लेना एक बार। अब मैं इसका सोल्यूशन शुरू करता हूँ और उसके बाद मुझे बताना हमेशा की तरह से कि किसका कितना स्कोर रहा है। पैसेज इजी है, मैं आ, कोशिश करना कि इसमें तुम्हारा 10 आउट ऑफ 10 स्कोर भी जा सकता है, उसी के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेटेड होकर के अटेम्प्ट करना इसको, ठीक है। पैसेज बेहद ईजी है, बड़े ही भले ही तुम्हें लेंथी लग रहा हो पैसेज ये, बट ऐसा है नहीं, बहुत फटाफट से समझ में आने वाला पैसेज है, बेहद ईजी वोकैब का पैसेज है, ठीक है। चलो तो अब देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कहा गया है home is the first place, घर एक घर पहली वो जगह है एजुकेशन के लिए, पहली जगह होती है एजुकेशन के लिए। And parent parents are teachers, तो और जो हमारे माता पिता होते हैं वो टीचर होते हैं किसकी, एवरीवन्स लाइफ में। हर किसी की ज़िंदगी में जो पेरेंट्स होते हैं वो सबसे पहले टीचर्स होते हैं। अब सबसे पहले का सेंस आ रहा है हमारे यहाँ पर, ठीक है। खाना पीना, हर तरह की छोटी मोटी आदतें वही हमें सिखाते हैं। तो पेरेंट्स हमारे सबसे पहले टीचर्स होते हैं। अगर पेरेंट्स तुम्हें टीचर बनने से इनकार कर देना तुम्हारा, तो आज भी तुम मोगली हो, <laughs> ये बात ध्यान रखना। माचिस जला करके ये सोचोगे कि ये क्या हो गया एकदम से, ये आग या क्या चीज़ है, ये कैसे जल गई। तो लैंग्वेज या फिर जो भी आदतें तुम्हें सिखाई जाती हैं, अगर तुम कपड़े पहनना जानते हो या कोई भी चीज़ जानते हो आज के टाइम में, जिसके तो जिससे तुम्हें अपने पेरेंट्स की या अपनी पिछली पीढ़ियों की सारी जानकारियाँ विरासत में मिली हैं, उसी वजह से तुम बहुत ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे हो। अगली जनरेशन पिछली जनरेशन से स्मार्ट होती जा रही है क्योंकि वो उन्हें विरासत में मिलती है पिछली सारी वो नॉलेज। अगर वो अपनी नॉलेज तुम्हें देने से मना कर दे तो सच्चाई है आज भी तुम मोगली हो, ठीक है। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं। टीचर, वो हमारे पहले टीचर होते हैं हमारी ज़िंदगी के। तो 91 में देखते हैं पहले टीचर कौन होते हैं। पहले का फर्स्ट होता है, बहुत बेसिक सा आंसर है। लास्ट नहीं होगा, प्राथमिकता देने वाला प्रायर जो वर्ड होता है जिसके बाद टू प्रीपोजिशन भी फिक्स होती है, ये भी नहीं होगा। और इंटरमीडिएट ये बाद के होते हैं, है ना, इंटरमीडिएट तो बाद में आकर के होता है। तो सबसे पहला जो होता है उसे फर्स्ट कहते हैं। बहुत बेसिक सा आंसर है, ठीक है। तो सबसे पहले टीचर्स होते हैं हमारे आ, हमारे पेरेंट्स हमारी लाइफ में। इन आवर चाइल्डहुड, अपने चाइल्डहुड में, हमारे चाइल्डहुड में we get first impression of education. जो पहला इंप्रेशन, जो पहली छाप एजुकेशन की हम पर पड़ती है फ्रॉम आवर होम, वो हमारे घर से पड़ती है, स्पेशली फ्रॉम आवर मदर, खास करके हमारी मदर से।
ठीक है, our parents let's know, let us know the importance, हमारे पेरेंट्स ही हमें बताते हैं क्या इंपॉर्टेंस किसकी, ऑफ एजुकेशन इन लाइफ, जिंदगी में किसी तरह की एजुकेशन की। अब किसी, किस तरह की एजुकेशन की इंपॉर्टेंस वो हमें बताएंगे। देखो तो हमारी ज़िंदगी में वो किस तरह की एजुकेशन की इंपॉर्टेंस हमें बता रहे हैं, बहुत बड़ी एजुकेशन की नहीं, अच्छी एजुकेशन की हाँ, वर्स्ट खराब एजुकेशन की नहीं, बैड एजुकेशन की नहीं, तो आंसर आपका गुड। तो अच्छी एजुकेशन की क्या इंपॉर्टेंस होती है वो हमारे पेरेंट्स ही हमें बताते हैं। ठीक है, when we become three और फोर ईयर ओल्ड, जब हम, अ, जब हम तीन या चार साल के हो जाते हैं, जब हमारी उम्र तीन या चार साल की हो जाती है, we are sent to school. अब is R M third form है, पैसिव वॉइस है, हमें भेजा जाता है, दैट मीन्स हम इस टाइम चिल्ड्रन हैं हमारे पेरेंट्स के द्वारा। वो जो बाय प्लस सब्जेक्ट है नहीं दिया गया है, पैसिव वॉइस है, हमें भेजा जाता है, हम नहीं भेजेंगे, हमें भेजा जाता है स्कूल में फॉर द प्रॉपर, प्रॉपर किसी चीज़ के लिए, प्रॉपर या फिर रेगुलर या फिर किसी तरह की स्टडी के लिए। तो हमको भेजा जाता है स्कूल में प्रॉपर स्टडी के लिए, रेगुलर स्टडी के लिए और किसी इस तरह की स्टडी के लिए। अब ये कौन सी तरह की स्टडी हो सकती है? Where we have to take many exams, जहाँ पर हमें बहुत सारे एग्जाम्स, एग्जाम्स देने होते हैं, एंड देन वी गेट, और तब हमें मिलता है ए पास सर्टिफिकेट, एक पास सर्टिफिकेट मिलता है फॉर वन क्लास, एक क्लास के लिए तब हमें, अ, सर्टिफिकेट मिलता है पास का। ठीक है, तो किस तरह की स्टडी होगी? हमें स्कूल भेजा जाता है प्रॉपर स्टडी के लिए, रेगुलर स्टडी के लिए और किस तरह की स्टडी के लिए। देखो नाइन्टी थ्री में किस तरह की स्टडी के लिए तुम्हें भेजा जाएगा? ऑब्जेक्शन वाली स्टडी के लिए नहीं, जहां पर तुम वाद विवाद करो ऐसा नहीं है। रिलेशनल, जहां पर तुम रिलेशन, अ, अपने साध सको सबसे, ऐसा नहीं है। सीक्वेंशियल, सीक्वेंस मतलब लाइन से चलती है, पहली क्लास, दूसरी क्लास, तीसरी क्लास। हालांकि जो इसमें आंसर दिया गया है बुक में वो क्वेश्चन मार्क है, वो कंफ्यूज्ड है दो आंसर के बीच में। एंड कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब वही संवैधानिक जो होती है उस तरह की स्टडी के लिए, ऐसा भी नहीं होगा। तो आंसर आपका क्या है? हालांकि इस कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब निर्माण से रिलेटेड भी होता है कि निर्माणकारी जो स्टडी होती है, बट ऐसा नहीं है। सीक्वेंशियल स्टडी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है यहाँ पर कि आप सीक्वेंस से वन बाय वन क्लास में पढ़ते हैं तो आपको यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो नाइन्टी थ्री में सीक्वेंशियल स्टडी के लिए भेजा जाता है ताकि हम सीक्वेंस से पहली क्लास, दूसरी क्लास, तीसरी class, fourth standard, fifth standard, इस तरह से करके हम आगे तक जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Uh, where we have to take many exams, uh, जहां पर हमें एग्जाम्स देने होते हैं और फिर हमें एक क्लास का पास सर्टिफिकेट मिलता है। स्लोली वी, स्लोली वी, धीरे धीरे हम आगे कुछ करते हैं, अहेड का मतलब आगे, by passing our one by one class. अब वन बाय वन क्लास को अपनी पास करते हुए हम आगे की तरफ कुछ करते हैं, until we get passed successfully, जब तक हम सक्सेसफुली पास ना हो जाएं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। ठीक है, ये बात यहाँ पर कही गई है। तो धीरे धीरे हम क्या करते हैं, आगे कुछ करते हैं, आगे बढ़ने वाला सेंस आ रहा है, है ना, by passing our one by one class, एक एक क्लास पास करके।
ठीक है, तो देखते हैं यहाँ पर क्या आएगा। तो देखो धीरे धीरे हम क्या करते हैं, आगे बढ़ने का सेंस आ रहा है। अब आगे बढ़ने का सेंस क्या है, वेंट तो पास्ट इंडेफिनिट हो गया, यहाँ पर प्रेजेंट में फ्रेज चल रहे हैं सारे, तो प्रेजेंट में ऑप्शन आएगा। अब वी है, वी के साथ आप एस ए एस तो लगा नहीं सकते। प्रेजेंट इंडेफिनिट कहता है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस ए एस तब लगेगा जब सब्जेक्ट सिंगुलर हो। अब वी होता है प्लूरल, तो ये भी कट गया। I N G नहीं आएगा क्योंकि I N G के साथ इजारम वगैरह चाहिए, वो इस सेंटेंस में है नहीं, तो बिना हेल्पिंग वर्ब के I N G नहीं चलेगा, इसलिए आंसर आपका चौथा होगा। ठीक है, केवल फर्स्ट फॉर्म। तो फिर से रिपीट करता हूँ सेंटेंस को। स्लोली we go ahead, धीरे धीरे हम आगे बढ़ते हैं, by passing our one by one class, अपनी वन बाय वन क्लास को पास करते हुए, अनटिल वी पास्ड सक्सेसफुली, जब तक कि हम पास नहीं हो जाते सक्सेसफुली ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में। देन वी स्टार्ट प्रिपरेशंस, तब हम अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं फॉर गेटिंग एडमिशन, जिससे कि हमें एडमिशन मिल जाए टू द टेक्निकल और प्रोफेशनल डिग्री, जिससे हमें कोई टेक्निकल या प्रोफेशनल डिग्री मिल जाए, है ना। Which is called, which is called as, जिसको हम क्या कहते हैं, जो बारहवीं के बाद की स्टडी जो होती है उसे हम हायर स्टडी कहते हैं। देखो हायर स्टडी से रिलेटेड जो भी वर्ड uh, मिल जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर हायर स्टडी होना चाहिए, तो हायर स्टडी से रिलेटेड जो भी वर्ड होगा वही हमारा आंसर होगा। तो जो बारहवीं के बाद या ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद हम पढ़ाई करते हैं उसे हायर स्टडी कहते हैं। तो देखते हैं 95 के लिए हमारे पास हायर जैसा कोई वर्ड है क्या, हायर स्टडी के लिए। हाँ देखो यहाँ पर है हायर स्टडी वाला वर्ड, है ना। सेकेंडरी नहीं आएगा, वोकेशनल नहीं आएगा, प्रॉपर नहीं आएगा, तीनों में से कोई भी वर्ड यहाँ पर सेट नहीं बैठ रहा है। That means we have to choose option A here. ठीक है, तो आंसर आ गया आपका 95। हायर स्टडीज कहते हैं हम इसको। Higher study is a is very necessary, higher study बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है फॉर ऑल, सभी के लिए, टू गेट अ गुड, जिससे कि हम एक अच्छी और किसी तरह की जॉब हासिल कर सकें, एक अच्छी और किसी तरह की जॉब हासिल कर सकें। देखो हम टेक्निकल डिग्री ले रहे हैं या फिर प्रोफेशनल डिग्री ले रहे हैं, तो कोई प्रोफेशनल जॉब या टेक्निकल जॉब जैसा वर्ड जो है हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन में होना चाहिए। एक अच्छी जॉब के साथ साथ टेक्निकल या प्रोफेशनल जॉब, कुछ इस तरह का सेंस होना चाहिए। तो देखते हैं हमारे पास 96 ऑप्शन में क्या क्या है, जिससे कि हम मैकेनिकल जॉब ले सकें, नहीं, जिससे कि हम टेक्निकल जॉब ले सकें, हाँ हो सकता है क्योंकि टेक्निकल डिग्री की यहाँ पर बात हो रही है। सामाजिक जॉब ले सकें, ऐसा नहीं है, सामाजिक कार्य तो वैसे अपने मन से वॉलंटियर बन के भी किए जा सकते हैं। इकोनॉमिकल आर्थिक जॉब ले सकें, ऐसा भी नहीं है। ठीक है, तो आंसर आएगा आपका टेक्निकल, जिससे कि हम एक टेक्निकल और एक अच्छी जॉब ले सकें। ठीक, आगे बढ़ते हैं। इन लाइफ, लाइफ में we become a well educated person, हम एक अच्छे एजुकेटेड पर्सन बन जाते हैं इन लाइफ, अपनी लाइफ में, by the efforts of our parents and teachers, हमारे पेरेंट्स और टीचर्स के एफर्ट्स के द्वारा। They are real well wishers, वे हमारे रियल शुभचिंतक होते हैं। वेल विशर्स का मतलब शुभचिंतक, हमारा भला चाहने वाले, वे हमारे रियल वेल विशर्स होते हैं।
Who help us, जो हमारी सहायता करते हैं in life, in our life, हमारी लाइफ में कुछ करने में, हमारी किसी तरह की लाइफ है उसमें सहायता करते हैं टुवर्ड्स एक्स सक्सेस, सक्सेस हासिल करने में। तो देखो टुवर्ड्स का मतलब किसी और जाना है, तो किसी चीज़ की तरफ आगे बढ़ने के लिए, किसी चीज़ की तरफ हमें आगे बढ़ाएगा अगर कोई, तो वो क्या करेगा? अगर कोई पर्सन हमें आगे ले जाना चाह रहा है सक्सेस की तरफ, तो वो क्या करेगा? हमारा नेतृत्व करेगा। अब नेतृत्व क्या होता है? लीडर होता है। लीडर की वर्ब क्या होती है? लीड करना होती है। तो लीड करने से रिलेटेड हेल्प अस इन, जो हमारी हेल्प करते हैं हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ाने के लिए सक्सेस की तरफ, तो लीड से रिलेटेड जो भी वर्ड आएगा वही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इन सेटिंग आवर लाइफ, हमारी लाइफ को सेट करने में कामयाब, कामयाबी की तरफ नहीं, हमारी लाइफ को दुख से भरने में, ग्रीव का मतलब दुख होता है, ऐसा नहीं है। पेरेंट्स और जो टीचर्स होते हैं वो हमारी लाइफ दुख से नहीं भरते हैं। पेरेंट्स और टीचर्स हमारी लाइफ में, हमारी लाइफ को लीड करते हैं, वही वाली बात आ गई ना, देख लो, नेतृत्व करना, हमें आगे की ओर ले जाना, तो ये आंसर हो सकता है। और रीडिंग हमारी लाइफ को पढ़ने में नहीं, ऐसा नहीं है। तो आंसर क्या आएगा? In leading our life towards success, in leading our life towards success, हमारी लाइफ को लीड करने में किस ओर? सक्सेस की ओर। नाउडेज, आजकल मैनी गवर्नमेंटल प्रोग्राम्स, आजकल बहुत सारे governmental programs have been implemented, उनको भी चलाया जा रहा है, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स को भी चलाया जा रहा है। हैव बीन इम्प्लीमेंटेड है, दैट मीन्स पैसिव वॉइस है, किसी के द्वारा चलाया जा रहा है, बाई प्लस सब्जेक्ट सेंटेंस में से गायब है। ये एक्टिव पैसिव वॉइस की नॉलेज है तुम्हारी, जो तुम्हें पता होनी चाहिए अगर पैसेज में तुम अच्छे से हिंदी सेंस पकड़ना चाहते हो तो। ठीक है, have been implemented to the education system, जिससे कि एजुकेशन सिस्टम को कुछ किया जा सके। बहुत सारे गवर्नमेंट प्रोग्राम भी चलाए गए हैं जिनसे कि एजुकेशन सिस्टम को कुछ किया जा सके। अब क्या किया जा सके, 98 में देखते हैं हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस है। एजुकेशन सिस्टम की एक झलक ली जा, जा सके, ग्लैंस का मतलब झलक होता है, ये नहीं आएगा। एजुकेशन सिस्टम को एडवांस किया जा सके, है ना, ये भी नहीं होगा। एडवांस का मतलब लाभ लेना, या फिर सॉरी एडवांस का मतलब किसी चीज़ से आगे चलने का सेंस भी आता है। ठीक है, वेरिएंस का मतलब आ, कभी कम हो गया कभी ज़्यादा हो गया, मतलब उतार चढ़ाव चलता रहे उसमें, ऐसा भी नहीं है। और एनहेंस का मतलब बढ़ाना, मतलब जिससे एजुकेशन सिस्टम का लेवल बढ़ाया जा सके, विस्तारित किया जा सके, बढ़ाया जा सके, जिससे एजुकेशन सिस्टम को बढ़ाया जा सके, एनहेंस द एजुकेशन सिस्टम आ जाएगा। सो दैट, जिससे कि एवरीवन मे गेट, जिससे कि हर कोई प्राप्त कर सके to proper education, proper education की तरफ कुछ चीज़, जिससे कि हर कोई प्रॉपर एजुकेशन की तरफ क्या कर सके, जिससे कि हर कोई प्रॉपर एजुकेशन की तरफ एक्सेस मतलब पहुंच सके, आंसर हो सकता है। रिग्रेस नहीं आएगा, एक्सेस नहीं आएगा और सक्सेस नहीं आएगा। अब देखो ये जो एक्सेस है और ये जो एक्सेस है, इनमें ये जो एक्सेस होता है ज़रूरत से ज़्यादा होता है, अधिक होता है, जबकि हमारा क्या है एक्सेस, ये जो दूसरा पहला वर्ड है इसका यहाँ पर सेंस आना चाहिए पहुँच, किसी चीज़ तक पहुँच हमारी जो होती है उसे हम A double C E double S कहते हैं। <coughs> सॉरी, हम क्या कह रहे हैं यहाँ पर, एक्सेस हमने चुना है पहले वाला, तो पहला जब हमने चुना तो 99 में हम क्या फिल करेंगे फिर, पहला फिल करने के बाद में so that everyone may get access to the proper education, जिससे कि हर किसी की पहुँच हो सके, जिससे कि हर कोई पहुँच सके प्रॉपर एजुकेशन की तरफ, है ना, प्रॉपर एजुकेशन कोई प्राप्त कर सके, ठीक है। लॉट्स ऑफ एडवर्टीजमेंट्स, बहुत सारे विज्ञापन are shown on the TV, TV पर बहुत सारे विज्ञापन भी दिखाए जाते हैं। अब इज आर एम शोन है, पैसिव वॉइस है, वही बात है, किसी के द्वारा दिखाया जाता है। हिंदी सेंस बहुत अच्छे से समझो, पैसेज फटाफट से होगा, ठीक है। ये एक्टिव पैसिव की नॉलेज है जो वॉइस के चैप्टर में तुम्हें अच्छे से सिखाई थी, ठीक है, GRAMMAR के बैच में, बेसिक वाला बैच जो था हमारा फाउंडेशन का, वहाँ पर ये बताई थी। And news to make people are shown on TV and news, और न्यूज़ भी शो की जाती रहती है टू मेक पीपल अवेयर, जिससे कि लोगों को अवेयर किया जा सके, जिससे कि लोगों को जागरूक किया जा सके ऑफ द एडवांटेजेस, एडवांटेज का मतलब लाभ, जिससे कि लोगों को एडवांटेजेस के बारे में अवेयर किया जा सके, इंपॉर्टेंस के बारे में आप अवेयर किया जा सके, किसकी, एजुकेशन की, एजुकेशन की इंपॉर्टेंस या एडवांटेज, लाभ या फिर उसकी जो महत्ता है उसके बारे में उन्हें अवेयर किया जा सके। इसके लिए बहुत सारे टीवी शोज, एडवर्टीजमेंट चलाए जाते रहते हैं, स्पेशली खास करके इन द रूरल एरियाज, खास करके ग्रामीण क्षेत्रों में। एज, क्योंकि यहाँ पर एज का मतलब क्योंकि है, दो सेंटेंस को जोड़ने वाला वर्ड है, that means it is used as a conjunction here, ठीक है। तो पीपल इन, uh, क्योंकि जो पीपल होते हैं इस तरह के और रूरल एरियाज में, मतलब किसी तरह के एरिया में और रूरल एरियाज में, अब किस तरह के एरिया में होंगे, do not want to study, वो स्टडी करना नहीं चाहते हैं बिकॉज ऑफ पॉवर्टी, या तो पॉवर्टी के कारण, गरीबी के कारण, या फिर इम्प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के कारण टुवर्ड्स एजुकेशन, क्योंकि उनकी अंडरस्टैंडिंग जो होती है एजुकेशन की तरफ इम्प्रॉपर होती है, मतलब वो चाहते नहीं, वो सोचते हैं एजुकेशन के करने के बाद तो बड़े-बड़े कॉलेजों में या स्कूलों में जाने के बाद तो बच्चे बिगड़ जाते हैं, कुछ इस तरह की चीज़ें भी दिमाग में होती हैं। तो वो इम्प्रॉपर जो, इम्प्रॉपर जो अंडरस्टैंडिंग होती है उसकी वजह से भी वो पढ़ना नहीं चाहते। तो, अ, स्पेशली, अ, ये किस एरिया में, किस एरिया में प्ले किए जाते हैं एड्स, पीपल इन, खासकर इस तरह के एरियाज में और रूरल एरियाज में। अब ये किस तरह का एरियाज होगा, देखो 100 में चेक करो, ये फॉरवर्ड एक एरिया होगा, नहीं। बैकवर्ड एरिया हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, पिछड़ा इलाका बोलते हैं हम हिंदी में इसको। ऑकवर्ड एरिया, खराब एरिया, ऐसा नहीं बोलेंगे। स्टूवर्ड एरिया ये भी नहीं होगा। तो आंसर आपका क्या है, बैकवर्ड एरियाज में। तो बेहद इजी पैसेजेस में से था ये, है ना। तो आई होप कि मुझे कमेंट में आज कुछ बच्चों के 10 आउट ऑफ 10 मार्क की कमेंट मिले, ठीक है। चलिए, तो मेरी तरफ से आज का पैसेज खत्म होता है एंड स्टूडेंट्स, अ, जो पढ़ रहे हैं, अ, एप्लीकेशन पर, उनका ये सेट भी कंप्लीट होता है। खैर चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बस रेगुलर रहो, हमेशा की तरह से मैं एक ही बात कहूँगा, एक टारगेट चुनो, उसे पूरा करो, उसकी खुशी मनाओ और उसके बाद नेक्स्ट टारगेट चुन लो। यही आपकी लाइफ है, ठीक है, आपकी, मेरी, सभी की। Have a good day.